हेलो एवरीवन, अपने पिछले वीडियोस में हमने कपास के उत्पादन प्रक्रिया, वस्त्र निर्माण प्रक्रिया और उसकी भौतिक और रासायनिक विशेषताओं के बारे में पढ़ा है। आज हम ये जानते हैं कि कपास का रेशा या सूती वस्त्र कैसे उनकी देखभाल की जाती है, उनकी क्या उपयोगिता होती है और उपभोक्ताओं के लिए क्या महत्व है। Today we will study cotton, its importance for consumers, care and utility. सबसे पहले हम जानते हैं इनकी देखभाल और संचयन के बारे में, क्योंकि हम सभी सूती वस्त्रों को पहनते हैं, इसके अलावा अन्य उपयोग में भी लेते हैं, तो किस तरीके से इन्हें केयर की जाए, कैसे इनको मेंटेन किया जाए और स्टोर किया जाए, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करना बहुत ज़रूरी है ताकि ये वस्त्र लंबे समय तक हमारे काम में आ सकें। सूती वस्त्र प्रकृति में कार्बनिक हैं क्योंकि ये सेल्यूलोज से बने हैं और इसीलिए शरीर के पसीने और प्राकृतिक तेलों को त्वचा के माध्यम से ये आसानी से सोख लेते हैं। इस तेल के कारण या वैक्स के प्रभाव के कारण इन पर कीड़ों का अटैक बहुत आसानी से हो जाता है, उनका बुरा प्रभाव इनके ऊपर पड़ता है। इसीलिए सूती वस्त्रों को कभी भी लंबे समय तक गंदा नहीं छोड़ना चाहिए। सूती वस्त्रों को बिना धोए दो या तीन बार से ज़्यादा नहीं पहनना चाहिए। वैसे कोशिश ये हो कि कभी भी हम जो कपड़े पहनते हैं उन्हें एक बार के बाद ही धो लें, ताकि उनमें जो मिट्टी लगी है, जो पसीना और गंदगी है, वो पानी में से बाहर निकल जाए। सूती वस्त्रों को गर्मी, सर्दी यानी मौसम के प्रभाव से, फंगस और कीटों से बचाए रखने के लिए उनकी समुचित देखभाल और संचयन अर्थात स्टोरेज करना बहुत ज़रूरी है। जब भी हम किसी भी वस्त्र को पहनते हैं उसके बाद में अगर उस पर कोई धब्बा लग जाए तो सबसे पहले धब्बे को छुड़ाना चाहिए। अगर वस्त्र कहीं से कटे फटे हों या उन्हें मरम्मत की ज़रूरत हो तो धोने से पहले ही उनकी टूट फूट की उधड़े हुए जहाँ स्थान है वहाँ रिपेयर कर लेनी चाहिए। सूती वस्त्रों को, या ये एक जनरल रूल है कि किसी भी तरह के कपड़े को जब आप धोते हैं, धोने से पहले उन पर जो संकेत लगे होते हैं, केयर लेबल्स होते हैं या केयर इंस्ट्रक्शंस होते हैं, उन इंस्ट्रक्शंस को अच्छी तरह पढ़ लेना चाहिए, समझ लेना चाहिए और फिर आगे के प्रोसीजर में उनकी धुलाई की प्रक्रिया, प्रेस करना, सुखाना, इन सभी में उस प्रक्रिया को फॉलो करना चाहिए, उसका पालन करना चाहिए।
सूती वस्त्र में अभी हमने जैसे पिछले वीडियो में पढ़ा था, रंग बहुत पक्के नहीं होते, कई बार रंग कच्चे होते हैं। तो रंग को निकलने से बचाने के लिए उन्हें ठंडे या हल्के गुनगुने पानी में हाथ से धोना चाहिए। हल्के सूती वस्त्र हैं तो उनको ठंडे पानी में धोया जा सकता है, लेकिन अगर वस्त्र मोटे और भारी हों तो जिस तरह का कपड़ा है उसके अनुसार, उसको आवश्यकता के अनुसार कितना गंदा है, कितना मोटा है, ये सब ध्यान रखते हुए गुनगुने या गर्म पानी में धोया जा सकता है। अगर हम washing मशीन में कपड़े धो रहे हैं तो मशीन के टम्बलर में कपड़े को पूरी तरह निचोड़ने से पहले ही निकाल लेना चाहिए, वरना कपड़े में बहुत ज़्यादा सलवटें पड़ जाती हैं और फिर इन सलवटों को, रिंकल्स को निकालना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। सूती कपड़ा नॉर्मली बहुत ही लिजलिजा होता है, उसका कोई बॉडी या ड्रेप बहुत अच्छे से नहीं बन पाता, तो उसकी सतह को चिकना और चमकीला बनाने के लिए और कपड़े का, पूरी ड्रेस का फॉल बहुत ही आकर्षक बनाने के लिए सूती कपड़े पर आवश्यकता के अनुसार कलफ का प्रयोग किया जाना चाहिए, यानी उस पर स्टार्चिंग कर देनी चाहिए। जहाँ तक संभव हो, आपके पास स्थान हो तो सूती वस्त्रों को प्राकृतिक वातावरण में और खुली हवा में ही सुखाना चाहिए। अगर सूती वस्त्र कोमल और मुलायम हैं, बहुत ही हल्के हैं, तो उनमें सलवटें नहीं पड़े, इसके लिए उन्हें मोड़ करके नहीं निचोड़ना चाहिए और हल्का सा झटक करके तार के ऊपर सुखाना चाहिए, जिससे कि उनकी जो भी सलवटें बनी हैं, रिंकल्स जो उनके अंदर आए हैं, वो सब धीरे-धीरे हट जाएं। सलवटें बनने से बचने के लिए सूती कपड़ों को उच्च ताप पर प्रेस करना पड़ता है। जब भी कपड़े में रिंकल्स बन जाती हैं, सलवटें पड़ जाती हैं, तो सूती कपड़े को हाई टेम्परेचर की ज़रूरत होती है। गरम प्रेस से इस्त्री किया जाना आवश्यक है ताकि जो सलवटें बन गई हैं वो हट जाएं। और इसके लिए अगर सलवटें ज़्यादा हैं, मोटा कपड़ा है, तो स्टीम प्रेस का यूज़ किया जा सकता है ताकि पहले उसमें नमी दी जा सके और उसके बाद हीट का एप्लीकेशन हो सके। सूती वस्त्रों को जब हम प्रेस करते हैं तो पहले अंदर की तरफ से करना चाहिए और फिर बाहर की ओर से प्रेस करना चाहिए, जिससे कि सलवटें पूरी तरह से अंदर और बाहर सभी स्थानों पर से हट जाएं। अगर कपड़े में सलवटें बहुत ज़्यादा हों तो स्टीम प्रेस का यूज़ करना चाहिए या फिर पतला मलमल का कपड़ा गीला करके इसके ऊपर रख देना चाहिए ताकि पूरे कपड़े पर मॉइस्चर एप्लीकेशन हो जाए और उसके बाद जब उसके ऊपर प्रेस की हीट लगेगी तो सलवटें पूरी तरह से ख़त्म हो जाएंगी।
अब हम बात करते हैं कपड़ों के स्टोरेज के बारे में। गर्मियों के मौसम में हम सूती कपड़े पहनते हैं, लेकिन बारिश या सर्दी के मौसम में इनको जनरली नहीं पहनते हैं और अलमारी या बक्सों में स्टोर करके रख देते हैं। तो इस स्टोरिंग को किस तरीके से किया जाना चाहिए, इसके बारे में पढ़ते हैं। सूती वस्त्रों को स्टोर करने से पहले उन पर लगे हुए सभी दाग धब्बे छुड़ा लेने चाहिए। स्टोर करने से पहले कपड़ों को अच्छे से धो देना चाहिए ताकि उनमें जो भी कलफ लगा हुआ है वो पूरी तरह से हट जाए, क्योंकि अगर कलफ लगी हुई अवस्था में हमने इन्हें स्टोर कर दिया तो इस पर फंगस और मोथ का इफ़ेक्ट हो जाएगा, अटैक हो जाएगा और कपड़े ख़राब हो जाएंगे। सूती वस्त्रों को स्टोर करने से पहले उन्हें अच्छे से धूप में सुखा लेना चाहिए, हवा लगा देनी चाहिए ताकि नमी पूरी तरह से ख़त्म हो जाए और इसके साथ साथ ही उनको प्रेस कर देना चाहिए ताकि किसी भी तरह की मॉइस्चर की कोई संभावना ही नहीं बचे। स्टोर करने के लिए जो भी बॉक्स या अलमारी हम काम में ले रहे हैं वो पूरी तरह से सूखे हुए होने चाहिए, उन्हें अच्छे से पोंछ देना चाहिए। उस पर कोई कीटनाशक का पाउडर भी डाला जा सकता है और फिर उन्हें अच्छे से सुखा देना चाहिए। अगर अलमारी लकड़ी की हो तो कपड़ों को रखने से पहले उसमें अखबार बिछा देना चाहिए ताकि लकड़ी के पेंट से या नमी से कपड़े ख़राब ना हों। जब हम सूती वस्त्रों को अलमारी में लटका रहे हैं तो उनके बीच में पर्याप्त स्थान या दूरी बनाए रखनी चाहिए, जिससे कि एयर फ्लो बना रहे, बीच-बीच में हवा आती जाती रहे और कपड़े बहुत ज़्यादा एक दूसरे से चिपके नहीं रहें। यदि हमें लंबे समय तक अपने कपड़ों को स्टोर करके रखना है तो फिर सूती कपड़ों पर मलमल का कपड़ा ढक कर के रखना चाहिए ताकि उसके ऊपर मिट्टी नहीं लगे। लंबे समय तक संरक्षित करने के लिए उन्हें मोड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि अगर क्रीज लंबे समय तक बनी रहेगी तो उस स्थान पर से या क्रीज वाली जगह से कपड़े कट जाते हैं। इसीलिए उनको फोल्ड करके या तह बना करके रखने की बजाय रोल करके रखना चाहिए, जिससे सलवटें नहीं पड़े और कपड़ा फटे भी नहीं। बारिश के दिनों में जो सूती कपड़े होते हैं वो नमी को अवशोषित कर लेते हैं, क्योंकि इनकी अवशोषण क्षमता एब्जॉर्बेंसी बहुत अच्छी होती है। इसीलिए उनमें कई तरह के कीड़ों का प्रकोप हो सकता है और स्मेल आने लगती है, दुर्गंध आने लगती है। इससे बचाने के लिए अलमारियों में नेफ्थलीन बॉल्स को या कुछ ऐसे केमिकल्स जो नमी को रोकते हों, इकट्ठा होने से रोकते हों, जैसे कैल्शियम क्लोराइड, इनको अलमारी में रख देना चाहिए ताकि ये कपड़ों को नमी से बचा सकें।
बग और उनके लार्वा ये सूती कपड़ों को खा करके नष्ट कर देते हैं, इसलिए कभी भी कपड़ों को स्टोर करें तो धूप वाले स्थानों पर या बहुत उजाले वाले स्थानों पर नहीं करें और बहुत नमी वाली जगहों या सीलन वाली जगहों पर भी नहीं रखना चाहिए। आपके बक्से या अलमारी मध्यम रोशनी वाले सामान्य ताप वाले स्थानों पर हों, बहुत ज़्यादा ठंडे या गर्म स्थानों पर भी नहीं हो, क्योंकि टेम्परेचर एक्सट्रीम्स कम या ज़्यादा दोनों ही स्थितियों में कीड़े पनपने का डर रहता है और वस्त्र खराब हो जाते हैं। सूती वस्त्रों को कभी भी अलमारी में ऊनी या रेशमी वस्त्रों के साथ में नहीं रखना चाहिए, क्योंकि रेशमी और ऊनी वस्त्रों पर कीड़ों का अटैक बहुत आसानी से हो जाता है, जबकि सूती वस्त्रों पर इतना आसान नहीं है। तो अगर ऊनी और रेशमी कपड़े भी साथ में रखे रहेंगे तो उनके, उन पर यदि किसी भी तरह के कीटों का या सिल्वर फिश का या मोथ या फंगस का अटैक हुआ है तो वो सूती वस्त्रों को भी चपेट में ले लेंगे। सूती वस्त्रों को सामान्य ताप पर अंधेरे स्थानों में स्टोर करना चाहिए ताकि उनमें कीड़े नहीं लगें और सिल्वर फिश से बचाने के लिए नीम की पत्तियों, नेफ्थलीन बॉल्स या ओडोनिल का प्रयोग करना चाहिए। अब हम जानते हैं कि कपास का उपभोक्ताओं के लिए क्या महत्व है, क्यों ये रेशा पूरे विश्व में प्रयुक्त होता है और इसको इतना लोकप्रिय रेशा माना गया है। कपास का रेशा अपने वर्सेटाइल नेचर के कारण पूरे विश्व में सर्वाधिक उपयोग में लिया जाने वाला रेशा है। यह प्राकृतिक रेशा है, बहुत ही नर्म है, आरामदायक है, सस्टेनेबल है, मतलब ये बायोडिग्रेडेबल है और रिन्यूएबल भी है। इसको हम फिर से काम में ले सकते हैं, बार बार इसका स्वरूप बदल करके इसे काम में लिया जा सकता है। ये पर्यावरण को प्रदूषित नहीं करता है। यूज़ होने के बाद जब हम इसको थ्रो कर देते हैं, फेंक देते हैं, तो ये डिकम्पोज हो जाता है और पर्यावरण को प्रदूषित होने से रोकता है। इन सभी कारणों से ये उपभोक्ताओं को बहुत पसंद आता है। इसके साथ साथ ये बहुत ही आरामदायक है और इसकी देखभाल करना बहुत आसान है। बहुत सारे कलर और प्रिंट्स की वैरायटी में ये उपलब्ध होता है, बहुत सारे शेड्स अवेलेबल होते हैं। सभी मौसमों और जलवायु के लिए cotton fabrics या सूती वस्त्र उपयुक्त होते हैं, इसीलिए ये अत्यंत लोकप्रिय परिधानों के रूप में नज़र आते हैं।
सूती वस्त्र काफ़ी मजबूत और टिकाऊ भी होते हैं। इनकी प्राइस रेंज लगभग सभी लोगों की पहुंच तक होती है। ड्रेपेबिलिटी बहुत अच्छी होती है, यानी बॉडी पर ये बहुत अच्छे से फॉल करते हैं। इनकी सिलाई कटाई बहुत आसान होती है, फिसलते नहीं हैं, इसलिए आसानी से इनको सिला जा सकता है। एक के ऊपर एक कई लेयर्स रख करके भी स्टिच कर सकते हैं, काटना भी आसान होता है, यानी वस्त्र निर्माण या परिधान निर्माण की प्रक्रिया काफ़ी आसान हो जाती है। इनको मशीन से या हाथों से धोया जा सकता है, किसी भी तरीके से धो सकते हैं और ड्राई क्लीन भी करवा सकते हैं जैसी ज़रूरत हो उसके हिसाब से। सूती वस्त्रों की अवशोषण क्षमता और आसान देखभाल होने के कारण इनसे बने हुए टी शर्ट्स और अंडरवियर बहुत पसंद किए जाते हैं। अंडरगारमेंट्स बहुत ज़्यादा प्रेफरेबल होते हैं क्योंकि अवशोषण क्षमता अच्छी है तो बॉडी से निकलने वाले सारे पसीने को ये अवशोषित कर लेते हैं। इसके साथ साथ ही इसमें वायु की पारगम्यता भी होती है, यानी हवा एक जगह से दूसरे सरफेस तक ट्रांसफ़र हो जाती है और इसीलिए गर्म वातावरण के लिए ये काफ़ी उपयुक्त परिधान होते हैं। पुरुषों के शर्ट, गर्मियों में पहनने के सूट, महिलाओं और बच्चों के विभिन्न परिधान कपास के वस्त्रों से बनाए जाते हैं क्योंकि इसमें बहुत सारे अच्छे गुण हैं। ये टॉक्सिक नहीं होते हैं, किसी प्रकार के विषैले पदार्थ सूती वस्त्रों में नहीं होते हैं और इनसे त्वचा में एलर्जी भी उत्पन्न नहीं होती है, तो त्वचा को किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। इन वस्त्रों को रिसाइकल भी किया जा सकता है, इनसे कोई दूसरी चीज़ें भी बनाई जा सकती हैं, रिकवर भी कर सकते हैं इनको। ये पहनने वाले को गर्मी में ठंडक और सर्दियों में गर्माहट प्रदान करते हैं और इसीलिए इनको all weather textile भी कहा जाता है। कपास की उपयोगिता, क्या यूजेस हैं, क्या यूटिलिटी है कपास के रेशे की या सूती वस्त्र की। कपास से बने वस्त्रों का विभिन्न प्रकार के उत्पादों के लिए उपयोग किया जाता है। सूती वस्त्रों का प्रयोग परिधान, घरेलू उपयोग के वस्त्रों तथा औद्योगिक वस्त्रों के लिए किया जा सकता है। इनसे क्रोशिया बनाने और निटिंग करने के लिए धागे भी बनाए जा सकते हैं। इनसे जो वस्त्र बनते हैं उनमें मोस्ट कॉमन है वोवन एंड निटेड फैब्रिक्स, यानी जो वीविंग या निटिंग के माध्यम से बनाए जाते हैं। और इन उत्पादों में या इन वस्त्रों में आते हैं कैनवस, जीन्स के लिए डेनिम, डमास्क, फलालेन, वर्किंग शर्ट्स और इनके लिए कैम्ब्रिक, कार्ड्यूरॉय, सियर सकर और cotton twill जैसे वस्त्र। कपास के रेशे से suit, shirts, undergarments, informal dresses, jeans आदि परिधान बनाए जाते हैं। सिर्फ पहनने के वस्त्र ही नहीं बनाते बल्कि इनका उपयोग घरेलू वस्त्रों में भी किया जाता है। अवशोषण क्षमता अच्छी होने के कारण इनको रुमाल के लिए काम में लिया जाता है। टेरी क्लॉथ को नहाने के टॉवल्स, बाथ टॉवल्स के लिए, बाथ रोब के लिए, साथ ही अवशोषण क्षमता अच्छी होने के कारण bedsheet, bed cover, pillow cases, पर्दे, मच्छरदानी और दूसरे होम फर्निशिंग्स के लिए जूते की लेस, डोरियाँ, रस्सियाँ, नाड़े आदि बनाने के लिए भी इनको काम में लिया जाता है। इंडस्ट्रियल यूज़ भी बहुत सारे हैं, लेकिन मोस्ट कॉमन है इनका मेडिकल यूज़। मेडिटेक के रूप में या चिकित्सा क्षेत्र में रुई सबसे कॉमनली काम में ली जाने वाली रेशा है। विभिन्न प्रकार की पट्टियाँ जो कपास के रेशे से बनाई जाती हैं, सर्जिकल गॉज, सर्जिकल गारमेंट्स, इसके अलावा हॉस्पिटल्स में यूज़ होने वाले चादरें, पर्दे, तकिए, ये सब भी cotton से ही बनाए जाते हैं। Cotton को इसके गुणों को बेहतर बनाने के लिए दूसरे रेशों के साथ में इसकी मिक्सिंग या ब्लेंडिंग भी की जा सकती है, जैसे पॉलिएस्टर के साथ में, रेयॉन के साथ या वूल के साथ में इनको ब्लेंड किया जाता है। स्पेंडेक्स और नायलॉन क्योंकि बहुत ही स्ट्रेचेबल है तो इनके साथ में ब्लेंडिंग करके स्ट्रेचेबल धागे और स्ट्रेचेबल वस्त्र बनाए जा सकते हैं, जैसे स्ट्रेचेबल जीन्स। तो इस तरीके से बहुत सारे।